आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे फूड आइटम जो कि आपकी normal delivery को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बना सकती हैं। जो भी लेडीज़ ये चाहती हैं कि उनकी normal delivery काफ़ी आसानी से हो जाए, वो इस वीडियो को स्किप ना करके पूरी पूरी वीडियो ज़रूर सुनिएगा। बातें बहुत काम की हैं, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल गर्भ ज्ञान पे बहुत बहुत स्वागत है। बेसिकली हमारे पूरे नौ महीने के एक्टिविटीज़ ही डिसाइड करते हैं कि आपकी डिलीवरी का जो मोड होगा वो क्या होगा, सी सेक्शन होगा या फिर normal delivery होगी। लेकिन normal delivery होने के लिए भी बहुत ज़्यादा फेवरेबल कंडीशंस होते हैं। आपकी रिपोर्ट अच्छी होनी चाहिए, बच्चे की रिपोर्ट सारी अच्छी होनी चाहिए और सारे फेवरेबल कंडीशन मिलते हैं तभी जाके आपकी normal delivery हो सकती है। तो वो रही एकदम अंतिम क्षणों की बात, लेकिन आप अपने हिसाब से जो आपका बेस्ट चीज़ है जो आप कर सकते हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगी कि अपार्ट फ्रॉम एक्सरसाइज, एक्सरसाइजेस भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती हैं, लेकिन यहाँ पर मैं मेन फोकस करने वाली हूँ कि किस तरह की डाइट अगर आप रखते हैं उससे आपकी normal delivery होने की संभावनाएं बन सकती हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो कि normal delivery को कंट्रीब्यूट करती हैं वो है घी का सेवन करना। यानी कि सबसे पहले घी को आप एक रामबाण उपाय मान लीजिए कि जिन भी महिलाओं ने घी का सेवन कर लिया वो भी अपने थर्ड ट्राइमेस्टर में स्पेशली, उनकी normal delivery होने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हाई है। इसको अगर आप प्रूवन कहोगे कि साइंटिफिक रीज़न बताओ तो इसकी कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं है, लेकिन शुरुआत के दिनों से ही चलता आ रहा है, हमारे पूर्वजों द्वारा ही चलता आ रहा है। जो हमारे बड़े लोग हैं उनकी कही सुनी एक बातें हैं और जो कि काफ़ी ज़्यादा सटीक भी हुई है कि घी का सेवन आपकी normal delivery के चांसेस को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। तो घी का सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए। घी का सेवन आपको करना है, लेकिन राइट क्वांटिटी में खाना भी ज़रूरी है और किस तरह के आप क्वालिटी का इस्तेमाल कर रहे हैं इसका भी आपको पता होना चाहिए। जो देसी गाय का घी होता है वही सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। जितनी अच्छी क्वालिटी का आप घी लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा एडल्ट्रेशन आपको दिख रही है मार्केट में, जिसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसे मिला देते हैं जो कि घी के नाम पे आपको बस उल्लू बनाया जाता है। तो आप सही काइंड ऑफ घी का इस्तेमाल करें, राइट क्वांटिटी में इसको खाना स्टार्ट कर दें तो आपकी normal delivery के चांसेस बनते हैं, क्योंकि इससे आपके bachchedani ka muh होता है वो जल्दी पकता है और बच्चे का सर जल्दी नीचे उतरता है, और जितनी जल्दी नीचे बच्चे का सर सरकेगा उतना आप कम लेबर में पड़ के जल्दी से जल्दी आपकी normal delivery हो सकती है। तो आपको हमेशा हर खाने में, जैसे कि आप चार मील ले रही हैं, दो छोटे-छोटे स्नैक ले रही हैं, तीन मील या फिर चार स्नैक ले रही हैं, कुछ इस तरह से जब भी कर रही हैं, तो अगर आप स्नैकिंग भी कर रहे हैं तो आप कुछ भी चीज़ आपको रोस्ट करना है, फ्राई करना है तो आप घी में ही फ्राई करिए, उसको रोस्ट करिए। फॉर एन एग्जाम्पल मखाने को आप घी में रोस्ट कर लीजिए, या फिर अगर आप दाल खा रही हैं तो दाल में आधा चम्मच घी आपको ज़रूर मिलाना चाहिए। जितनी सर्विंग आपको लेना है आधा आधा चम्मच आपको घी ज़रूर डालना है, यानी कि ओवरऑल एक दिन में आपको एक से दो चम्मच घी से ज़्यादा नहीं लेना है, मतलब एक से डेढ़ या दो चम्मच मैक्स टू मैक्स आप घी उसको कंज्यूम कर सकती हैं। इस टाइम पे आपकी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है।
दूसरी चीज़ क्या होती है कि जिन महिलाओं ने थर्ड ट्राइमेस्टर में एकदम पूरा अपनी इंद्रियों को कंट्रोल करते हुए गुनगुना पानी यानी कि ल्यूक वार्म वाटर पीना स्टार्ट कर दिया, उनकी normal delivery होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं। अब होता क्या है कि बहुत ज़्यादा गर्मी है, हमें चिपचिपी मौसम लग रही है, मेरा तो मन नहीं मान रहा है, मुझे तो नहीं पीना है, तो जिन्होंने अपने मन को कंट्रोल कर लिया और जो गुनगुना पानी पे कंसिस्टेंट रह लिए, उनकी normal delivery समझो पक्की ही है, क्योंकि गर्म पानी जो होती है उससे भी आपके जो bachchedani ka muh है जल्दी पकता है, बच्चा नीचे जल्दी सरकता है। तो गुनगुना पानी आपको ज़रूर पीना चाहिए। दोनों रामबाण उपाय मैं आपको बता रही हूँ। लेकिन तीसरी चीज़ ये भी होती है कि गर्भवती महिलाओं को कोई भी बासी खाना या फ्रिज में रखा हुआ खाना बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। गरम गरम ताज़ा भोजन करिए। गर्म भोजन भी आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा पोषक भी आपको रहेगा, आपके शरीर को गर्मी भी प्रदान करेगा। और जिस टाइम पे अगर आपकी बॉडी थोड़ी सी कूल डाउन होती है, तासीर अगर मेंटेन नहीं हो पाती, उस टाइम पे भी दिक्कतें आती हैं। अब फोर्थ गलती क्या होता है, बहुत सारी महिलाएं आइसक्रीम खा लेंगी, बहुत सारी ठंडी ठंडी चीज़ें खा लेंगी, कोल्ड ड्रिंक पी लेंगी, ठंडा पानी पी लेंगी, फ्रिज में जो भी रखा हुआ जो चीज़ें हैं उसको एज it is खा लेंगी, तो इसका लॉन्ग टर्म पे नुकसान होता है। तो आप कोशिश ये करिए कि गर्म तासीर वाली चीज़ें खाइए, गर्म गर्म चीज़ें खाइए, उससे आपकी normal delivery होने के चांसेस बनेंगे। फिफ्थ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि जो हमारे घर में लड्डू बनाए जाते हैं आपके नौवें महीने में, उसको लेना शुरू कर दे। उससे आपकी कैलोरी आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, नहीं, कैलोरी नहीं बढ़ती है, आपके शरीर को काफ़ी ज़्यादा कैलोरी की इस टाइम पे ज़रूरत होती है। तो जो ड्राई फ्रूट के लड्डू होते हैं, जो आपको सौंठ के लड्डू वगैरह बनाए जाते हैं, उनका सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए। और ड्राई फ्रूट के लड्डू अगर आप खाना प्रेफर नहीं कर रही हैं तो सिक्स्थ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि आप ड्राई फ्रूट को लेना शुरू कर दें। ड्राई फ्रूट भी अगर राइट क्वांटिटी में अगर आप खाते हैं अपने थर्ड ट्राइमेस्टर में, तो उससे भी आपके bachchedani ka muh जल्दी पकता है और normal delivery के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। मुझे लगता है ये छह चीज़ आप अगर ध्यान रखिएगा, उनका सेवन अगर आप करिएगा, उससे आपके normal delivery होने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाएंगी। इस वीडियो में मिली जानकारी पे अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Garbh Gyan.